क्या आपको भी मेरी तरह आलू पराठे पसंद है और फटाफट भी बनने चाहिए? तो ये रेसिपी बिल्कुल आपके लिए है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना स्टफिंग की आलू के पराठे, जिसमें ना तो आपको स्टफिंग करते वक्त आलू के पराठे टूट जाने की टेंशन और बनते भी एकदम स्वादिष्ट है। तो एक बार आप मेरी तरह से आलू पराठे ज़रूर बनाइएगा। तो मैं हूँ Nirali, welcome to my channel Nirali's food world. तो चलिए रेसिपी शुरू करें। तो सबसे पहले चटनी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे हरा धनिया और पुदीने के पत्ते को अच्छे से पानी से वॉश करके ले लिया है। एक कप हरा धनिया और आधा कप मैंने पुदीने के पत्ते लिए हैं। साथ में लीजिए दो से तीन हरी मिर्च, दस से बारह लहसुन की कलियाँ, नमक आपके स्वाद अनुसार लीजिए, आधा चम्मच काला नमक और एक चम्मच शक्कर ली है यहाँ पे मैंने। अब चटनी को पीसने के लिए मैंने यहाँ पे पानी की जगह पे दही का इस्तेमाल किया है। एकदम ठंडा दही है ये, फ्रीज़ में से निकाला हुआ, घर का बना हुआ है। दही डालने से एकदम बढ़िया टेस्ट आता है चटनी का, ज़रूर ट्राई करिए। अच्छे से मैंने इसको पीस लिया है तो ये हमारी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ी पतली रखी है पराठे के साथ खाने के लिए। पराठा बनने तक इसे हम फ्रीज़ में रख देंगे। तो aloo paratha बना रहे हैं हम, तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम जितने आलू को बॉईल करके इसके छिलके निकाल लिए हैं और आलू को बिल्कुल ठंडा कर लेना है। इसके बाद ही हम इसका इस्तेमाल करेंगे। ठंडा होने के बाद इस तरह से हम इसको मैश कर लेंगे। बिल्कुल अच्छे से हम इसे मैश करेंगे। तो एकदम अच्छे से मैंने यहाँ पे आलू को मैश कर लिया है। अब इसमें सारे मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कटा हुआ हरा धनिया लिया है। अपने हिसाब से आप कम ज़्यादा यहाँ पे धनिया पत्ती डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक लीजिए। एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं garam masala ले रही हूँ। साथ में डालेंगे धनिया जीरा पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने तीखी वाली ली है क्योंकि हमने हरी मिर्च नहीं डाली है। आधा चम्मच जितना हल्दी पाउडर डालेंगे, एक नींबू का रस। अब इसमें हम डालेंगे रोटी के लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं वही आटा डालेंगे बारीक वाला। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा क्वांटिटी में पराठे बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम जितना आटा लिया है। दो चम्मच जितना हम तेल डाल देंगे। इसके बाद इसको अच्छे से बिना पानी मिलाए पहले मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने आलू लिए हैं तो आलू का खुद का मॉइस्चर होगा तो पहले से पानी ना डालें। यहाँ पे मैं पहले आटे में नमक डालना भूल गई थी तो अब मैं डाल रही हूँ। मसाले में हमने डाला था नमक, पर जितना आटा डाला उसका नमक बाकी था तो वो भी डाल दीजिए। तो बिना पानी डाले जितना हो सकता था उतना मैंने मिक्स कर लिया है। अभी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़कते जाएंगे और आटे को अच्छे से गूँथ लेंगे। यहाँ पे भी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पानी एक साथ नहीं डाल देना है, जितनी ज़रूरत पड़े उतना थोड़ा-थोड़ा डालते जाइए।
तो आप देख सकते हैं आटा हमारा बिल्कुल तैयार है। जिस तरह से हम रोटी का आटा गूँथ लेते हैं उसी तरह से हमें ये करना है। अब इस पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और ये आटे को आपको रेस्ट पे नहीं रखना है। आटा लगाकर सीधा ही हम इसमें से पराठा बनाने की शुरुआत कर देंगे। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह से सॉफ्ट रखनी है। अब इसमें से एक लोई लीजिए, हल्का सा हाथों में प्रेस करके इसे गोल बना लीजिए। अब सूखा आटा छिड़क कर पतला बेल लेना है और यहाँ पे आपको बिल्कुल हल्के हाथों से इसे बेलना है क्योंकि इसमें आलू है। अगर ज़्यादा प्रेस करेंगे तो वो चिपक जाएगा। तो इस तरह से हम एकदम पतला बेल लेना है। आप देख सकते हैं एकदम पतला मैंने यहाँ पर पराठा बना लिया है। तो तवा हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम पराठा डाल देंगे। थोड़ी सेकंड्स के बाद इसकी साइड चेंज कर लेंगे। गैस की आंच यहाँ पे आपको मीडियम रखनी है। पराठा सेकने के लिए यहाँ पे हम घी या तो ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है। तो दोनों तरफ हम ऑयल लगाकर अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे सेक लेंगे। एकदम फटाफट बन जाते हैं ये आलू पराठे और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो अगर आपने इस तरह से कभी आलू पराठे नहीं बनाए हैं तो ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए एकदम बढ़िया सा क्रिस्पी हमारा पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। इसी तरह से हम बेलते जाएंगे और सारे आलू के पराठे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो पराठे को अब हम सर्व कर लेते हैं। तो दो पराठे मैंने यहाँ पे प्लेट में सर्व किए हैं। साथ में जो हरी चटनी हमने बनाई थी वो ली है, थोड़ा सा अचार लिया है, हरी मिर्च ली है साथ में। इस पराठे को आप कोई भी अपनी पसंद की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और इस पराठे की एक ख़ास बात है कि ये ठंडे और गर्म दोनों ही एकदम बढ़िया लगते हैं, तो आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताना। ऐसी और भी रेसिपीज़ के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।